जो पानी से नहाएगा वो सिर्फ लिबास बदल सकता है, लेकिन जो पसीने से नहाएगा वो इतिहास बदल सकता है। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और हमारे जीवन को प्रभावित करने वाले छायाग्रह राहु के मेष राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है और यह एपिसोड राहु के गोचर परिवर्तन अर्थात राहु के मेष राशि में आने से आपकी कर्क राशि को क्या प्रभाव मिलने वाला है, शुभ या अशुभ, इसका ही विश्लेषण करूंगा। jyotish के नौ ग्रहों में राहु को भी एक छाया ग्रह के रूप में माना जाता है। इसे jyotish शास्त्र में दुख का कारक माने जाने के साथ ही अशुभ ग्रह माने जाने के कारण भी है। जन्म कुंडली में राहु के अशुभ प्रभाव में होने पर बहुत तरह की परेशानी आती है। वहीं कभी-कभी राहु व्यक्तियों का भाग्य भी बदल सकता है। वह राहु ही है जो मंगल के साथ में बैठने पर मंगल का असर शून्य कर देता है, वहीं मंगल भी राहु को निष्क्रिय कर देता है। राहु ग्रह को अनिष्टकारी ग्रह माना जाता है। राहु का प्रभाव आपकी जन्म कुंडली के सभी बारह भावों में अलग-अलग पड़ता है, परंतु ऐसा नहीं है कि राहु व्यक्ति को हमेशा बुरे फल ही देता है या हमेशा शुभ फल ही देता है। यदि राहु ग्रह आपकी कुंडली में उत्तम है, शुभ है, तो आपको इसके अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। वहीं इसे राजनीति का कारक भी माना जाता है। दरअसल कुंडली के बारह भाव व्यक्ति के जीवन से लेकर के मरण तक की संपूर्ण यात्रा को बताते हैं। jyotish में राहु ग्रह को एक पापी ग्रह माना जाता है। वैदिक jyotish में राहु ग्रह को कठोर वाणी, जुआ, यात्राएं, चोरी, दुष्ट कर्म, स्किन के रोग, धार्मिक यात्राएं, इन सभी के लिए कारक कहा जाता है, इन सभी के लिए कारक माना जाता है। जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में राहु अशुभ स्थान पर बैठा हो अथवा पीड़ित हो तो उस व्यक्ति को नेगेटिव परिणाम प्राप्त होते हैं। और jyotish में राहु ग्रह को किसी भी एक राशि का स्वामित्व प्राप्त नहीं है, लेकिन मिथुन राशि में यह उच्च का होता है, धनु राशि में नीच का होता है। बहुत से विद्वान इसको वृषभ राशि में उच्च का बोलते हैं और वृश्चिक राशि में नीच का बोलते हैं। अब एक प्रश्न आता है कि राहु छाया ग्रह क्यों है? सत्ताईस नक्षत्रों में राहु आर्द्रा, स्वाति और शतभिषा नक्षत्र का स्वामी है। वैदिक jyotish के अनुसार राहु एक छाया ग्रह है जिसका कोई भी भौतिक स्वरूप नहीं है, क्योंकि दरअसल सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा आता है और चंद्रमा का मुख सूर्य की तरफ होता है तो पृथ्वी पर पड़ने वाली चंद्रमा की छाया राहु ग्रह का ही प्रतिनिधित्व करती है। हिंदू पंचांगों के अनुसार राहु ग्रह के प्रभाव से दिन में एक अशुभ समय अवधि होती है जिसमें शुभ कार्यों को करना वर्जित माना गया है। इस अवधि को ही राहु काल कहा जाता है। यह अवधि लगभग डेढ़ घंटे की होती है और स्थान और तिथि के अनुसार इसमें अंतर देखने को मिल सकता है। अब राहु का पॉजिटिव प्रभाव क्या है? यदि राहु आपकी जन्म कुंडली में शुभ है तो आपके मस्तिष्क में शुभ विचार उत्पन्न होंगे जिससे आप अच्छे कार्यों को अंजाम दे पाएंगे। और यदि किसी व्यक्ति की बुद्धि सही दिशा में लग जाए तो वह ऊंचाइयों को, लक्ष्य को हासिल कर सकता है।
राहु के सकारात्मक प्रभाव से व्यक्ति बुद्धि से काम लेता है और यदि कोई व्यक्ति अपनी बुद्धि से काम करता है तो बड़े से बड़ा पहाड़ हिला सकता है। यह राहु या शुभ राहु व्यक्ति को आध्यात्मिक क्षेत्र में सफलता दिलाता है तथा मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। राहु ग्रह अपने मित्र ग्रहों के साथ में बली होता है। अब यही राहु के नेगेटिव प्रभाव क्या हो सकते हैं, अशुभ प्रभाव क्या हो सकते हैं कि आपकी जन्म कुंडली में यदि राहु कमजोर है तो बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और ये समस्याएं मानसिक और शारीरिक रूप से भी हो सकती है। पीड़ित राहु के कारण हिचकी, पागलपन, आंतों की समस्या, अल्सर, गैस्ट्रिक, इन सभी की समस्याएं जन्म लेती है और राहु अपने शत्रु ग्रहों के साथ में कमजोर माना जाता है। राहु राशि से third house, sixth house, eleventh house या इन भावों में उत्तम फल देता है। शनि, शुक्र और बुध से राहु की मित्रता है, वहीं सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बृहस्पति से राहु की शत्रुता है। राहु अपनी भाव स्थिति से, अपनी स्थान से पंचम, सप्तम और नवम भाव पर विशेष दृष्टिपात करता है। राहु वक्री ग्रह और एक राशि पर अठारह माह रहता है। अब बात करते हैं राहु और केतु की नक्षत्र स्थिति। 12 अप्रैल 2022 को जब राहु मेष राशि में प्रवेश करेंगे उस समय कृतिका नक्षत्र के पहले चरण में होंगे। वहीं केतु भी तुला राशि में प्रवेश के समय विशाखा नक्षत्र के तीसरे चरण में होंगे। मूल रूप से राहु भोग, काल्पनिक भय और झूठ का कारक ग्रह है और ये अपना झूठ भी डंके की चोट के साथ में करता है और किसी भी छोटी चीज को, छोटी बात को हाइप करके बहुत बड़ा बना देता है। तो आइए अब जानते हैं कि आप कर्क राशि के लिए मेष राशि का राहु आपको क्या प्रभाव देने वाला है, शुभ या अशुभ। कर्क राशि वाले जातकों के लिए गोचरवश राहु शत्रु राशि में अर्थात राशि से केंद्र में दसम भाव में भ्रमण करेंगे। आपकी कर्क राशि से दसम भाव में राहु धन संपत्ति भाव पर शत्रु दृष्टिपात करेंगे, सुख भाव पर मित्र दृष्टि रखेंगे और रोग भाव पर शत्रु दृष्टि से विचार करेंगे, शत्रु दृष्टि से आपको एक प्रकार से संघर्ष देंगे। तो दसम भाव में स्थित राहु के कारण बिना डरे सोच समझ करके काम करेंगे। स्वभाव से कोई उनको चिंता रहेगी, लेकिन कार्य में समर्थ और चतुर होंगे, संघर्ष प्रिय रहेंगे और जब तक आपका काम संपूर्ण नहीं हो जाता, पूरा नहीं हो जाता, वहां तक आप शांत नहीं बैठेंगे। लोगों की सहानुभूति से आपको चुनाव में जीत, आपके कार्य व्यवसाय में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, सफलता मिलेगी, लाभ में वृद्धि, नौकरी में है तो तरक्की मिलेगी, अकस्मात पद वृद्धि हो सकती है अतः प्रमोशन मिल सकता है और अपने घर की बड़ों की मदद से जमीन जायदाद में वृद्धि होगी, बड़े कार्यों में सफलता, यश, कीर्ति, अदालती मामलों में जीत और अपने जो उच्च अधिकारी हैं उनकी अनुकूलता जैसे शुभ फल मिलेंगे। नौकरी पेशा लोगों को थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि इस अवधि में आपको अपने ऑफिस में राजनीतिक रेस्पॉन्स या राजनीतिक स्थिति को झेलना पड़ सकता है, अर्थात ऑफिस की पॉलिटिक्स में आपको साजिश में फंसाया जा सकता है। और यदि आप अपनी नौकरी बदलने की योजना बना रहे हैं, कोई प्लानिंग कर रहे हैं, तो आपको नौकरी बदलने के लिए, अपना काम बदलने के लिए अच्छे मौके मिल सकते हैं। जो फ्रेशर्स हैं उनको इस दौरान नौकरी खोजने के लिए थोड़ी ज़्यादा कोशिश और संघर्ष करना पड़ सकता है। सरकारी कर्मचारी है तो इस अवधि में उनका ट्रांसफ़र के या ट्रांसफ़र का ऑर्डर मिलने की आशंका ज़्यादा है। जो जातक IT सेक्टर से जुड़े हुए हैं, IT industry से जुड़े हुए हैं, सॉफ्टवेयर से जुड़े हुए हैं, एमएनसी से जुड़े हुए हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े हुए हैं, उनके लिए समय अनुकूल है। इस दौरान वे अपनी योग्यता साबित करने में सफल हो सकते हैं। साथ ही आपके काम के बीच या काम के लोगों के बीच में अच्छी पहचान मिल सकती है। आप एक बहुत बड़ा नाम बन करके उभर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कि आपके जीवन में राहु क्या प्रभाव डालने वाला है। सबसे पहले स्वास्थ्य पर बात करते हैं। आपकी राशि से दसम भाव में स्थित राहु आपको आलसी बना सकता है और आप खुद जो घर में क्लेश के कारक बन सकते हैं, कारण बन सकते हैं। कुछ बुध अशुभ आदतें, बुरी आदतें अपना सकते हैं। तो चालाकी, घबराहट और अनिर्णय की स्थिति के कारण खुद का नुकसान भी कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में राहु के उपाय से राहत मिल सकती है। आइए अब बात करते हैं आर्थिक और व्यावसायिक स्थिति में राहु आपको क्या फल देगा। जो व्यक्ति व्यवसाय है या व्यवसायी व्यवसाय के मालिक हैं, जो विदेशी ग्राहकों के साथ में काम करते हैं, रबर, शीशा, धातु निर्माण का काम करते हैं, मेटल से संबंधित मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उनके व्यवसाय में वृद्धि होने वाली है और वे अच्छा फाइनेंशियल गेन कमाने वाले हैं। आइए अब बात करते हैं राहु की दृष्टिफल की। राहु भी अपनी राशि से पंचम भाव पर, सप्तम भाव पर और नवम भाव पर दृष्टिपात करेंगे। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले बात करते हैं राहु की पंचम दृष्टि की। आपकी राशि से अर्थात कर्क राशि से दसम भाव में राहु विशेष स्थिति में शुभ राजयोग कारक होता है। दसम राहु के प्रभाव से आपकी कार्यशैली कुछ अनियमित भी हो सकती है, अव्यवस्थित भी हो सकती है, उसको व्यवस्थित करने की जरूरत है, अर्थात अपने कामकाज को आपने सिस्टमेटिक करने की आवश्यकता है। अब बात करते हैं सप्तम दृष्टि की। राशि से दसम भाव में आया हुआ राहु राजमान्य, धनी, भूमि भवन का सुख देता है और आपको शुभ फल प्राप्त हो सकते हैं। माता के सुख में कुछ कमी आ सकती है, उनके स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित हो सकते हैं, लेकिन भूमि, भवन और वाहन थोड़े से प्रयासों से प्राप्त हो सकते हैं। और यदि कोई फैमिली प्रॉपर्टी है या जो पृथक संपत्ति है उससे संबंधित कोई विवाद है, इसमें भी आप इस समय काल में सफल हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं राहु की नवम दृष्टि की। आपकी कर्क राशि से दसम भाव में आया हुआ राहु और उसकी नवम दृष्टि आपको तीर्थ यात्रा करने का या पवित्र तीर्थों में स्नान आदि करने का सौभाग्य दे सकता है। अकस्मात दान पुण्य आदि करने को जी चाहेगा, परंतु शत्रु उत्पन्न हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और जब भी राहु अशुभ प्रभाव देगा, क्योंकि इस भाव पर राहु की चतुर्दृष्टि होगी, इसलिए जो आप शुभ कार्य करना चाहते हैं उसमें भी आपको कहीं न कहीं एक प्रकार से एहसास होगा कि ये नहीं करना, अभी नहीं करते हैं, बाद में करेंगे। तो आप इसी को शुभता में कटौती बोल सकते हैं कि आप गोचर आपसे शुभ काम करवाना चाहते हैं, लेकिन आपके कर्म उस स्थिति को करने नहीं देते हैं। आइए अब बात करते हैं राहु दोष निवारण के विशेष उपायों के बारे में। जो मैंने गोचर बतलाया है उसमें किसी भी संदर्भ में आपको लगता है कि ये आपके लिए स्थिति शुभ नहीं है, तो आपको राहु के उपाय करने से उन स्थितियों में राहत मिल सकती है। तो राहु के उपाय में शनिवार के दिन कोई भी मंदिर में जाकर के काले रंग का झंडा लगाना है, एक बार ही झंडा लगाना है। भैरवनाथ जी के दर्शन करने चाहिए। हनुमान जी की मूर्ति के समक्ष आपको चमेली के तेल का दीपक जला करके बजरंग बाण का पाठ करना बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। श्वान को अर्थात कुत्तों को दूध रोटी खिलाने से अच्छे परिणाम मिल सकते हैं, शुभ परिणाम मिल सकते हैं। आर्थिक स्थिति में जो भी कोई संघर्ष है उससे राहत मिल सकती है। किसी पवित्र नदी या तीर्थ स्थान में जाकर के स्नान करने से सफलता मिलेगी। आपको बुधवार या शनिवार के दिन साबुत काली उड़द का दान करना शुभ रहेगा। हर शनिवार को जटा वाला नारियल प्रातः 11 बार अपने सर के ऊपर से क्लॉकवाइज घुमा करके, राहु काल का मतलब होता है सुबह 9 से 10:30 के बीच में, उसे जल में विसर्जित करें या आसपास कोई भी शनि मंदिर हो वहां जाकर के अर्पित कर दें। राम रक्षा कवच धारण करें या काल भैरव जो कवच है वो धारण करें। आपकी इच्छा इसमें से कौन सा कवच धारण कर सकते हैं। और यदि जो समर्थवान है वे राम रक्षा कवच और काल भैरव दोनों का एक साथ में संयुक्त जो कवच बना करके धारण कर सकते हैं, ये ज़्यादा शुभ रहेगा। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। राहु का एकाक्षरी बीज मंत्र ओम राम राहवे नमः, इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप कर सकते हैं। ये था राहु का मेष राशि में गोचर फल और साथ ही साथ राहु के उपाय। ये एपिसोड, ये उपाय, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएं। और भी कोई आपकी जिज्ञासा है वो भी ज़रूर आप कमेंट बॉक्स के थ्रू बता सकते हैं। लेकिन अपनी कुंडली से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करें। जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप अपनी जन्म कुंडली डिटेल और एक प्रश्न भेज सकते हैं। और आप में से जो अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं, आपकी कुंडली में क्या योग है, उनका क्या फल मिलेगा, आपको क्या समस्या है, उसका समाधान क्या है, वो समस्या कब तक रहेगी, भविष्य में झांकना चाहते हैं आने वाला समय आपके लिए कैसा है, कोई विशेष निर्णय लेना है, उस निर्णय में जो भी दुविधा है उसके लिए क्या समाधान हो सकता है, और आपकी जन्म कुंडली के अनुसार ये राहु का राशिफल क्या हो सकता है, ये राहु आपको क्या फल देगा, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है, उसमें योग है, उसमें दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा है, उसमें आपके हर प्रश्न के आधार पर एक कुंडली है जिसे शोषण वर्ग कहा जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो भी आपकी कुंडली के योग हैं, राहु के ऊपर दृष्टि, शुभ दृष्टि या अशुभ दृष्टि है, राहु कौन सी राशि में, किस भाव में, इसका भी आपको फल मिलेगा, अर्थात इस राहु के गोचर का उस पर भी इंपैक्ट पड़ेगा। ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करके appointment फिक्स करना है और फिर मैं और आप आपकी जन्म कुंडली पर विश्लेषण करेंगे, डिस्कस करेंगे और ढूंढ करके निकालेंगे समस्याओं के समाधान, विशेष उपाय। और ये सुख सुविधा आपको घर बैठे मिल रही है, अर्थात टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के थ्रू आप अपनी जो भी समस्या है उस पर बात कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं और जो भी उपाय होंगे वो लिखित में मैं आपको भेजूंगा व्हाट्सएप के थ्रू या ईमेल के थ्रू, जो आप चाहते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, विशेषकर घर के छोटे छोटे बच्चों का और बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान भैरवनाथ आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।